आज की क्लास में हम लोग बात कर रहे हैं संविधान में अल्पसंख्यक। अनुच्छेद 29 और 30। इसको लिखा जाएगा संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार। एक नजर डालते हैं हम लोग इसमें आर्टिकल पर। यहां लिखा है अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण, राइट। इसमें क्या है कि Bharat के राज्य क्षेत्र या उसके किसी भाग के निवासी नागरिकों के किसी अनुभाग को जिसकी अपनी विशेष भाषा, लिपि या संस्कृति है, उसे बनाए रखने का अधिकार होगा। इस आर्टिकल की खासियत क्या है कि हालांकि ये अल्पसंख्यक वर्गों के हितों की रक्षा की बात करता है, लेकिन यह सभी नागरिकों पर प्रभावी है। इसलिए यहाँ लिखा है कि Bharat के राज्य क्षेत्र या उसके किसी भाग के निवासी नागरिकों के किसी भी अनुभाग को, किसी भी वर्ग, कोई भी नागरिक होगा, अगर उसकी अपनी विशेष भाषा, लिपि या संस्कृति है तो उसकी रक्षा करने का अधिकार प्रत्येक नागरिक को Bharat में प्राप्त है। तो पहली बात यहाँ ध्यान रखनी है, यह सभी नागरिकों पर प्रभावी है, विशेष रूप से अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण की बात करता है। दूसरा खंड जो इसका है वो यह है कि राज्य द्वारा पोषित या राज्य निधि से सहायता पाने वाली किसी शिक्षा संस्था में प्रवेश से किसी भी नागरिक को केवल धर्म, मूल वंश, जाति, भाषा या इनमें से किसी के आधार पर वंचित नहीं किया जाएगा। जैसे हम लोगों ने अनुच्छेद 23 पढ़ने के समय एक तुलना की थी अनुच्छेद 15 की, 15 के खंड 1 की और 23 के खंड 2 की, जिसमें यह बताया था मैंने कि 23 में एक नया शब्द ऐड किया गया है, वह है वर्ग, जो 15(1 में नहीं है, और 23(2 में जन्म, जन्म स्थान और लिंग, ये दो शब्द नहीं था, जिसके आधार पर हमने कहा था कि 23(2 15(1 का ही विस्तार है। ठीक उसी तरह अनुच्छेद 15(1 और 29(2 का भी तुलनात्मक अध्ययन करेंगे अगर, अंतर संबंध निकालेंगे अगर, तो दोनों में समानता क्या है कि दोनों विभेदीकरण को रोकते हैं। लेकिन जहां अनुच्छेद 15(1 में भाषा शब्द का उल्लेख नहीं है, वहीं 29(2 में हम देख रहे हैं कि लिंग और जन्म स्थान शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है। तो यहां भी कहा जाएगा कि अनुच्छेद 29(2 15(1 का ही विस्तार है। इस रूप में इसका अंतर संबंध लिखा जाएगा।
दूसरा अनुच्छेद जो है तीस, वो कह रहा है कि शिक्षा संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार। इसमें एक विशेष बात है कि धर्म या भाषा पर आधारित सभी अल्पसंख्यक वर्गों को, यहाँ शब्द लिखा है अपनी रुचि, अंग्रेजी में इसको कहते हैं ऑफ their choice, की शिक्षा संस्था की स्थापना और प्रशासन का अधिकार होगा। कोई भी अल्पसंख्यक वर्ग है, भाषा, लिपि या संस्कृति के आधार पर पहचाना गया कोई भी अल्पसंख्यक वर्ग है, उसको अपनी रुचि की शिक्षा संस्था स्थापित करने का, उसके प्रशासन करने का अधिकार है। इसमें उच्चतम न्यायालय का एक वाद है, वो आगे चर्चा करता हूँ, T M A Pai foundation versus state of Karnataka, जिसमें ऐसी शिक्षा संस्थाओं के लिए दिशा निर्देश दिया है उच्चतम न्यायालय ने। ये मूल बातें हैं अनुच्छेद उनतीस और तीस की। इसकी पहले हम लोग थोड़ी सी व्याख्या कर लेते हैं, उसके बाद एक एक करके देखें कि वो उसमें और विशेष बातें कौन सी हैं। तो सबसे पहले यह लिखा जाएगा कि संविधान में अल्पसंख्यक शब्द परिभाषित नहीं है। पीटी का पूछा गया प्रश्न है, इसको टिक कर लीजिए, ध्यान रहेगा यह कि संविधान में अल्पसंख्यक शब्द परिभाषित नहीं है, लेकिन लेकिन उनकी पहचान के लिए तीन आधारों का उल्लेख किया गया है। तीन आधारों का उल्लेख किया गया है, भाषा, लिपि और संस्कृति। पैरा चेंज करके लिखेंगे। प्रत्येक ऐसे वर्ग को, प्रत्येक ऐसे वर्ग को अपनी भाषा, लिपि या संस्कृति की रक्षा का, अपनी भाषा, लिपि या संस्कृति की रक्षा का अधिकार है। वस्तुतः अनुच्छेद उनतीस खंड एक के प्रावधान, वस्तुतः अनुच्छेद उनतीस खंड एक के प्रावधान केवल अल्पसंख्यक वर्गों तक सीमित नहीं है, बल्कि केवल अल्पसंख्यक वर्गों तक सीमित नहीं है, बल्कि सभी नागरिकों के लिए उपलब्ध है, सभी नागरिकों के लिए उपलब्ध है। अर्थात Bharat के राज्य क्षेत्र में रहने वाले, Bharat के राज्य क्षेत्र में रहने वाले किसी भी नागरिक को, किसी भी नागरिक को उसकी अपनी भाषा, लिपि या संस्कृति की रक्षा का अधिकार होगा, रक्षा का अधिकार होगा। पैरा करके इसी संदर्भ में अनुच्छेद 29 खंड 2 में, इसी संदर्भ में अनुच्छेद 29 खंड 2 में यह स्पष्ट उल्लेख है, यह स्पष्ट उल्लेख है कि सरकार की किसी शिक्षा संस्था में, सरकार की किसी शिक्षा संस्था में प्रवेश के लिए, प्रवेश के लिए निम्नांकित में से किसी आधार पर विभेद, निम्नांकित में से किसी आधार पर विभेद नहीं किया जाएगा। निम्नांकित में से किसी आधार पर विभेद नहीं किया जाएगा। जैसे धर्म, मूल वंश, जाति या भाषा। धर्म, मूल वंश, जाति या भाषा। अब इसी के बेस पर लिखा जाएगा अनुच्छेद 29 खंड 2 तथा का अंतर संबंध। समानता क्या है दोनों में? दोनों ही अनुच्छेद कुछ आधारों पर विभेद रोकते हैं। और दूसरा है भिन्नता इनमें क्या है? <clears throat> अनुच्छेद पंद्रह एक में भाषा तथा अनुच्छेद उनतीस दो में लिंग और जन्म स्थान शब्दों का उल्लेख नहीं है। का अर्थ क्या हो गया? अतः अनुच्छेद उनतीस दो अनुच्छेद पंद्रह एक का ही विस्तार है। इस सब prelims के लिए भी इंपॉर्टेंट एरिया है क्वेश्चन के। पहला क्वेश्चन जैसे था कि अल्पसंख्यक शब्द की परिभाषा नहीं है, किस आधार पर अल्पसंख्यकों की पहचान कर सकते हैं, एक प्रश्न वह है, एक यह अंतर संबंध का है। और तीसरा प्रश्न है prelims के लिए कि अल्पसंख्यकों के लिए जो प्रावधान है संविधान में उनतीस खंड एक में, वह केवल अल्पसंख्यकों तक सीमित नहीं है बल्कि सभी नागरिकों के लिए उपलब्ध है। आगे लिखिए उसको पैराग्राफ में, उच्चतम न्यायालय ने केरल शिक्षा विधेयक उन्नीस सौ अंठावन, केरल शिक्षा विधेयक उन्नीस सौ अंठावन के संदर्भ में के संदर्भ में यह कहा है कि यदि किसी समुदाय की जनसंख्या यदि किसी समुदाय की जनसंख्या राज्य की कुल जनसंख्या के 50 प्रतिशत से कम है, राज्य की कुल जनसंख्या के 50 प्रतिशत से कम है, तो उसे अल्पसंख्यक वर्ग का दर्जा दिया जा सकता है, उसे अल्पसंख्यक वर्ग का दर्जा दिया जा सकता है। इसके लिए सरकार द्वारा इसके लिए सरकार द्वारा अधिसूचना या नोटिफिकेशन, अधिसूचना जारी की जाती है।
वर्तमान में वर्तमान में Bharat सरकार द्वारा 23 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को जारी अधिसूचना के तहत को जारी अधिसूचना के तहत पाँच अल्पसंख्यक वर्गों की पहचान की गई की गई है। पाँच अल्पसंख्यक वर्गों की पहचान की गई है। जैसे मुस्लिम है 14.23 परसेंट, क्रिश्चियन है 2.3 परसेंट, सिख है 1.7 परसेंट, बुद्धिस्ट हैं 0.7 परसेंट और पारसी हैं 0.0006 परसेंट। इनके अतिरिक्त 20 जनवरी 2004 को, इसके अतिरिक्त 20 जनवरी 2004 को 2014 है, सॉरी चार नहीं 2014 को जारी अधिसूचना के तहत 20 जनवरी 2014 को जारी अधिसूचना के तहत जैन समुदाय को जैन समुदाय को अल्पसंख्यक वर्ग का दर्जा प्रदान किया गया था, जिनकी जनसंख्या कुल जनसंख्या का शून्य दशमलव चार प्रतिशत है, जिनकी जनसंख्या कुल जनसंख्या का शून्य दशमलव चार प्रतिशत है। पैरा चेंज करके अल्पसंख्यक वर्गों के शैक्षणिक हितों को ध्यान में रखते हुए, अल्पसंख्यक वर्गों के शैक्षणिक हितों को ध्यान में रखते हुए अनुच्छेद 30 के खंड एक में, ऐसे वर्गों को उनकी रुचि की शिक्षा संस्थाओं, उनकी रुचि की शिक्षा संस्थाओं की स्थापना का, की स्थापना और प्रशासन का अधिकार होगा। उनकी रुचि की शिक्षा संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन का अधिकार होगा। इस संबंध में उच्चतम न्यायालय ने टीएमए पाई फाउंडेशन बनाम कर्नाटक राज्य। 2002 टीएमए पाई फाउंडेशन बनाम कर्नाटक राज्य 2002 मामले में ऐसे सं, ऐसे ऐसी संस्थाओं के प्रशासन और प्रबंधन के लिए के प्रशासन और प्रबंधन के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। दिशा निर्देश जारी किए हैं। न्यायालय के अनुसार न्यायालय के अनुसार ऐसे संस्थानों को ऐसे संस्थानों को पाठ्यक्रम के निर्धारण, परीक्षा के संचालन और शिक्षा प्रदान करने के दैनिक कार्यों में, शिक्षा प्रदान करने के दैनिक कार्यों में स्वायत्तता होगी। लेकिन दैनिक कार्यों में स्वायत्तता होगी, लेकिन राज्य को यह अधिकार होगा, राज्य को यह अधिकार होगा कि शिक्षा के स्तर को बनाए रखने के लिए, शिक्षा के स्तर को बनाए रखने के लिए ऐसे संस्थानों को निर्देशित करे, ऐसे संस्थानों को निर्देशित करे। और अंत में एक वाक्य और लिखना है, अनुच्छेद 30 खंड 2 में यह स्पष्ट उल्लेख है, अनुच्छेद 30 खंड 2 में यह स्पष्ट उल्लेख है कि राज्य द्वारा शिक्षा संस्थाओं को सहायता राशि, राज्य सरकार द्वारा शिक्षा संस्थाओं को सहायता राशि देने के दौरान किसी भी अल्पसंख्यक समुदाय के साथ, किसी भी अल्पसंख्यक समुदाय के साथ विभेद नहीं किया जाएगा, <coughs> विभेद नहीं किया जाएगा। That's all.